हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class nine book NCERT chapter two polynomials exercise 2.3 को सॉल्व करेंगे। बच्चों, अगर आप इस चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप क्लास सिक्स से लेकर class eight book R S Aggarwal के चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमने ऑलरेडी इस चैनल पे अपलोड कर दी हैं और अब हम NCERT बुक के चैप्टर्स की वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, अगर हम कोई वीडियो अपलोड करते हैं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Exercise 2.3Question 1 है, determine which of the following nominal polynomials has x plus one a factor. अब बच्चों, इस क्वेश्चन का मतलब क्या है कि जो इनमें से ये जो Polynomials हैं तो इसमें जो x प्लस वन का फैक्टर कौन सा है, ठीक है। तो x प्लस वन है किसका फैक्टर है जो ये Polynomials दिए गए हैं। तो बच्चों, फैक्टर का मतलब होता है कि डिवाइड होना, ठीक है। अब डिवाइड में जब हम नॉर्मल डिवाइड करते हैं, जैसे हमारे पास है 16 को हमने 2 से डिवाइड किया, ठीक है, तो क्या होगा टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो इसका रिमाइंडर क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। तो 2 और जो 8 हैं 16 के फैक्टर हैं, ठीक है। इसी तरह हमने ये फाइंड आउट करना है कि जो हमारे पास ये पॉलिनोमियल दिए गए हैं जो x प्लस वन किसका फैक्टर है, ठीक है। तो इसको हम कौन से कैसे सॉल्व करेंगे, रिमाइंडर थ्योरम से सॉल्व करेंगे। तो जैसे क्वेश्चन 1 है बच्चों, मैं क्वेश्चन को उतार लेती हूँ। तो बच्चों ये क्वेश्चन है हमारे पास। तो बच्चों ये क्या है, हमारा पॉलिनोमियल है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास जो x प्लस वन है, जिस वो हमने फाइंड आउट करना है कि x प्लस वन किसका फैक्टर है, ठीक है। तो यो इसको हम मान लेते हैं ये हमारे पास क्या है, पॉलिनोमियल। तो यहाँ पर क्या वेरिएबल x है तो x लिखेंगे, तो x cube plus g x square plus x plus one, और x प्लस वन को हम मान लेते हैं जी एक्स, ठीक है। अब बच्चों हम सबसे पहले क्या निकालते हैं, ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल निकालते हैं। ये हमने ऑलरेडी आपको लास्ट वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया था। बच्चों मैं एक चीज़ आपको बताना चाहती हूँ कि इस चैप्टर की एक बहुत डिटेल इंट्रोडक्शन की वीडियो बनी है जिसमें सभी एग्जाम्पल्स को सॉल्व किया गया है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक दे दूँगी और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूँगी, तो अगर देखना चाहते हैं तो आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर आप वो वीडियो देख लोगे तो एक्सरसाइज के जो क्वेश्चन है आप स्वयं भी सॉल्व कर सकते हैं। अब बच्चों यहाँ पर हमने क्या करना है, ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल निकालना है। तो जो हमारा जी एक्स है वो उसको हम मान लेते हैं ये क्या है, ज़ीरो के इक्वल है, ठीक है। इट मीन्स जो ये वैल्यू है ये भी हमारी ज़ीरो के इक्वल होगी, ठीक है। लेट अब हम x की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पर प्लस वन है तो इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। तो ये हमारा आ गया ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल। अगर हम इस माइनस वन को यहाँ पुट करते हैं वैल्यूज़ में तो हमारे पास वो हमारे पास हमारा आंसर आ जाएगा। अब माइनस वन है तो x की क्यूब माइनस वन की cube plus x square minus one का स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में माइनस वन और यहाँ पर प्लस वन, ठीक है। अब माइनस वन का क्यूब, बच्चों एक चीज़ मैं आपको और बता दे, बता देती हूँ, आपको पता ही होगा, जब भी पावर मतलब कि ऑड होती है, ठीक है, तो हमारा अगर यहाँ पर माइनस का साइन है तो वो माइनस में ही आएगा, ठीक है। जैसे वन का क्यूब है तो वन को हम मल्टीप्लाई करेंगे, जितनी बार मल्टीप्लाई करेंगे वन ही आएगा, पर हमें साइन का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर पावर क्या है, ऑड है, तो यहाँ पर क्या आएगा, माइनस वन ही आएगा। अगर पावर हमारे पास क्या होती है, इवन होती है, तो हमारा आंसर किस में आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो यहाँ पर क्या है, वन का स्क्वायर कितना होगा, वन होगा। यहाँ पर अब यहाँ पर प्लस माइनस जब वो करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस आ जाएगा और वन प्लस वन आ जाएगा। अब बच्चों ये माइनस वन प्लस वन इसको हम काट देते हैं, माइनस वन प्लस वन ये हमने काट दिया तो हमारे पास क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। तो it means जो x प्लस वन है ये इस पॉलिनोमियल का फैक्टर है। तो आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, x plus one is a factor of x cube plus x square plus x plus one. ये हमारा आंसर आ गया। अब हम मैं पार्ट टू को उतार लेती हूँ। अब बच्चों ये मैंने पार्ट टू को उतार लिया है इस पॉलिनोमियल को। तो ये क्या है हमारा पी एक्स, तो यहाँ पर क्या x की पावर फोर, यहाँ पर जो वेरिएबल है वही हम लिखेंगे। यहाँ पर x है तुमने लिख दिया, x की power four plus x three plus x two plus x plus one. अब हमारे पास जी एक्स क्या, ये ऑलरेडी हमारे पास एक ही दिया गया है एक्स प्लस वन, तो हमने इसको मान लिया लेट हमारा जी जो एक्स है equal to zero, it means x plus one equal to zero, x equal to यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। ये तो एक ही है, पर हर किसी में मैं आपको ये हमने सॉल्व करना बता, बता के बताना पड़ेगा आपको। तो बच्चों अब माइनस वन को पुट कर दिया, यहाँ पर क्या आएगा माइनस वन की पावर फोर प्लस, प्लस का साइन है वो वैसे ही रखना है, उसको हम बाद में सॉल्व करेंगे, पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का square plus minus one plus one. अब यहाँ पर माइनस वन है, पावर क्या है हमारे पास इवन है, तो हमारा वन को मल्टीप्लाई करेंगे वन ही आएगा, पर यहाँ पर किसमें पॉजिटिव में आएगा। अब यहाँ पर क्या है प्लस, अब यहाँ पर माइनस वन का पावर थ्री है तो हमारा जो आंसर है माइनस वन आएगा, तो प्लस अब यहाँ पर माइनस वन का पावर टू है और इवन नंबर है तो पॉजिटिव में आएगा, तो वन आएगा, तो यहाँ पर मैं वन ही लिख देती हूँ, और प्लस माइनस यहाँ पर माइनस वन प्लस वन आ गया। अब इसको सॉल्व करते हैं, minus plus minus minus one, ठीक है, plus one minus one plus one, ये आपस में कट गया, ये आपस में कट गया, तुम्हारे पास रिमाइंडर क्या बच गया, वन बच गया। तो इट मीन्स जो x प्लस वन है ये क्या है हमारा फैक्टर नहीं है। तो वन जो है, या आप इसे लिख सकते हैं one is not equal to zero, so x plus one is not a factor of. अब जो यहाँ पर आप ना इसको पूरा भी लिख सकते हैं, यहाँ पर इसे पॉलिनोमियल इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया। अब हम पार्ट थ्री करते हैं। पार्ट थ्री है बच्चों, पार्ट थ्री एक्स की power four plus three x cube plus three x square plus x plus one, ठीक है। ये हमारा पार्ट थ्री है। अब यहाँ पर हमारे पास इसको हमने पी एक्स पॉलिनोमियल मान लिया, तो एक्स की power four plus three x three plus three x square plus x plus one. हमारे पास किससे फैक्टर क्या निकालना है, किसका निकालना है, एक्स प्लस वन का, ठीक है। तो अब लेट जो हमारा जी एक्स है इक्वल टू ज़ीरो, तो x plus one equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन। अब ये वैल्यू हम यहाँ पर पुट करेंगे, माइनस वन की पावर फोर प्लस यहाँ पर थ्री है, माइनस वन की power cube plus three minus one की power two plus plus minus one plus one. अब यहाँ पर माइनस वन की पावर फोर है, तो क्या है यहाँ पर ये हमारे पास इवन है, तो यहाँ पर वन आएगा, ठीक है, प्लस थ्री। अब यहाँ पर क्या है, माइनस वन की पावर थ्री है, तो हमारे पास क्या आएगा, नेगेटिव में आएगा आंसर, मल्टीप्लाई माइनस वन, ठीक है, प्लस थ्री। अब यह माइनस वन की पावर क्या है, टू है, तो यहाँ पर पॉजिटिव हो गया, थ्री इंटू वन आ गया, प्लस माइनस माइनस वन हो गया, प्लस वन हो गया। तो यहाँ पर वन सॉल्व करेंगे, थ्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा, क्योंकि बच्चों प्लस माइनस जो है मल्टीप्लाई में माइनस हो जाता है। प्लस अब थ्री वन ज़ा थ्री माइनस वन प्लस वन, अब जो ये थ्री कट गया, प्लस थ्री माइनस थ्री आपस में ज़ीरो हो गया, ठीक है, और माइनस वन और ये प्लस वन आपस में ज़ीरो हो गया। तो हमारे पास क्या रह गया, वन रह गया रिमाइंडर। तो वन जो है is not equal to zero, so x plus one is not a factor of given polynomial, या ये ये भी आप लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है बच्चों। अब हम करते हैं पार्ट फोर। अब पार्ट फोर देखो बच्चों क्या है, एक्स की cube minus x square minus bracket start two plus root two x plus root two. अब यहाँ पर बच्चे सोचेंगे पता नहीं कैसा क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। तो ये हमारे पास है polynomial x cube minus x square minus two plus root two x plus root two. ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से समझना बच्चों, बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर आप ध्यान से करोगे तो ये क्वेश्चन आपको बहुत इजी लगेंगे। तो हमारे पास जी एक्स क्या दिया है बच्चों, एक्स प्लस वन है, ये तो सेम आपको ये पता ही चल गया कि इसका हमारे पास आएगा। तो यहाँ पर क्या है, x plus one equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन आ गया। तो इसको हम पुट कर रहे हैं। अब यहाँ पर माइनस वन का क्यूब माइनस माइनस वन का स्क्वायर, देखो जो साइन है वो वैसे ही आपने लिखने हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पर minus two plus root two और यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा प्लस रूट टू। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं। ध्यान से देखना, क्वेश्चन बहुत इजी है, आपको बहुत अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। माइनस वन का क्यूब, पावर हमारी इवन है, और सॉरी ऑड है, तो माइनस में आंसर आएगा और वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वन ही आएगा। ये माइनस एज इट इज़ लिखेंगे। अब यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा, पॉजिटिव में आएगा आंसर। अब बच्चों ये माइनस को हम इस तरह से ही लिख देते हैं। ठीक है, अब पहले हम क्या करते हैं, माइनस वन को इस पूरी ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करते हैं। ये हम बाद में सॉल्व करेंगे, जो ब्रैकेट के पहले जो माइनस का साइन है। ठीक है, क्योंकि इससे साइन चेंज हो जाएंगे, क्योंकि हमने पहले मल्टीप्लाई करेंगे फिर हम साइन चेंज करते हैं। तो इसको हमने ब्रैकेट में रख दिया। अब माइनस वन को टू से मल्टीप्लाई किया तो माइनस टू आ गया, और माइनस प्लस माइनस और वन रूट टू को वन से मल्टीप्लाई किया तो रूट टू आ गया प्लस रूट टू। इसको हमने एज इट इज, ये वाला पार्ट हमारा सॉल्व हो गया। अब हम इस वाले पार्ट को सॉल्व करते हैं। अब बच्चों यहाँ पर माइनस वन और यहाँ पर भी माइनस प्लस माइनस वन। अब यहाँ पर माइनस का साइन है तो ये माइनस माइनस प्लस टू हो गया और ये minus minus plus root two हो गया प्लस रूट टू। ये आपको समझ आ गया, जब ब्रैकेट के बाहर साइन हो तो वो क्या होता है, अंदर वाले साइन चेंज हो जाते हैं। वैसे यहाँ पर माइनस है ये प्लस हो गया और ये माइनस है ये भी प्लस हो गया। अब यहाँ पर हम इनको सॉल्व करते हैं, माइनस वन माइनस वन। अब बच्चों जब हम यहाँ पर क्या है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में क्या करते हैं, जैसे माइनस माइनस सेम साइन है तो साइन सेम रहेगा पर हम उनको ऐड कर देंगे। वन प्लस वन टू हो गया प्लस टू यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या है बच्चों, वन है और यहाँ पर वन है। अब ये रूट टू है तो वन प्लस वन, क्योंकि ऐड करना है तो टू रूट टू आ गया और ये हमारे पास आपस में कट गया तो हमारा क्या है, टू रूट टू आ गया। तो two root two is not equal to zero, so x plus one is not a factor of given polynomials. ठीक है, इस तरह से हमने ये, अ, जो क्वेश्चन वन को सॉल्व करना था, आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। बच्चों क्वेश्चन टू है, use the factor theorem To determine whether g x is a factor of p x in each of the following cases. अब बच्चों बिल्कुल ऊपर वाले क्वेश्चन की तरह है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, जो जी एक्स दिया वो सबका डिफरेंट दिया गया है, ठीक है। तो Part1 करते हैं। Part1 में है जो पॉलिनोमियल है वो है two x cube plus x square minus two x minus one. अब बच्चों यहाँ पर तो क्या है हमारे पास दिया गया है कि इस पॉलिनोमियल को हमने इससे डिवाइड करना है। अगर नहीं दिया गया है तो जो सबसे बड़ी, जिसकी पावर सबसे ज़्यादा होती है, जैसे यहाँ पर 3 पावर है, ठीक है, तो ये हमारा बड़ा वाला पॉलिनोमियल है, तो हमारा ये डिविडेंड बन गया, और इसकी पावर हमारे पास छोटी है तो ये हमारा क्या बन गया, डिवाइजर बन गया, ठीक है। तो ये मैंने, अ, इंट्रोडक्शन वीडियो में बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है, तो उस वीडियो को जरूर देखें, आपको हर क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, ये पॉलिनोमियल है two x cube plus x square minus two x minus one. अब जी एक्स हमारे पास क्या दिया गया है, एक्स प्लस वन दिया गया है, तो यही सेम करेंगे। लेट हम जी एक्स को मान लेंगे इक्वल टू ज़ीरो, तो x plus one equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन आ गई। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर पी माइनस वन पुट करेंगे जहाँ पर हमारे पास एक्स की वैल्यू है। तो यहाँ पर टू माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का square minus two minus one minus one. अब इसको सॉल्व करते हैं। 2, अब बच्चों यहाँ पर माइनस वन का क्यूब है, पावर हमारे पास क्या है, ऑड है, तो आंसर हमारे पास माइनस में आएगा। अब इनके बीच में कोई साइन है तो प्ल-, मा-, मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, तो 1 को 1 से मल्टीप्लाई किया तो 1 ही आया, प्लस अब 1 का स्क्वायर, तो यहाँ पर क्या है, इवन है तो पॉजिटिव में आएगा, तो यहाँ पर 1 आ जाएगा, 1 प्लस माइनस प्लस प्लस 1 आ जाएगा। अब माइनस टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, अब मल्टीप्लाई में जो ये साइन हो ऐड हो जाएंगे, क्यों माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू वन ज़ा टू माइनस वन। अब इसको सॉल्व करते हैं, two multiply minus one minus two plus one plus two minus one. अब या तो इनको एक साथ कर सकते हैं, माइनस टू को प्लस टू से कर दिया, प्लस वन को माइनस वन से, क्योंकि ज़ीरो आया तो यहाँ पर आंसर क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं येस, या तो आप यहाँ पर लिख दो x plus, plus one is a factor of two x cube plus x square minus two x minus one, या लिख सकते हो yes g x, g x is a factor of p x, ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया। अब हम करते हैं Part2। और जो Part2 में ये हमारा पॉलिनोमियल है, तो हमने पहले इसकी ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल निकाल देना है। तो जी एक्स कितना हो जाएगा, एक्स प्लस टू दिया गया है हमारे पास, ठीक है, तो let g x equal to zero, it means जो ये वैल्यू है इसको यहाँ पुट करते हैं, x plus two equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई माइनस टू, क्योंकि इधर आके दूसरी साइड जब भी जाते हैं तो साइन चेंज हो जाते हैं, माइनस टू आ गया। अब हम इसको पुट करते हैं यहाँ पर माइनस टू, तो माइनस टू का cube plus three into minus two का square plus three minus two plus one.
ठीक है, अब इसको सॉल्व कर दे। अब बच्चों यहाँ पर पावर क्या है, ऑड है तो माइनस साइन आएगा। अब टू को हमने three times multiply, two into two into two, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट आ गया। तो अब यहाँ पर हम प्लस थ्री लिखेंगे। अब यहाँ पर हमारे पास क्या है, टू को माइनस टू है तो यहाँ पर पॉजिटिव में आएगा क्योंकि पावर क्या है हमारी इवन है, तो टू टू ज़ा, टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। अब plus three multiply minus two, ठीक है, तो माइनस का साइन आएगा और थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन आ गया। अब यहाँ पर माइनस एट, इस ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, इसके आगे कोई साइन नहीं तो मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पर साइन प्लस प्लस के दोनों के साथ प्लस ही आएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व आ गया और यहाँ पर कितना माइनस सिक्स प्लस वन आ गया। ठीक है बच्चों, तो आप ऐसे कर सकते हैं, माइनस वाली टर्म है उनको एक साथ कर लो, माइनस एट माइनस सिक्स फिर प्लस ट्वेल्व प्लस वन, तो माइनस एट माइनस सिक्स। अब यहाँ पर क्या दोनों के साथ सेम साइन है तो हम ऐड करेंगे, साइन हमारा माइनस का रहेगा, एट प्लस सिक्स फोर्टीन, और ये तो हम ऐड ही करेंगे, प्लस का साइन सेम साइन है तो कितना आएगा थर्टीन। अब फोर्टीन में से हमने थर्टीन माइनस किया तो हमारे पास क्या आ गया, वन आ गया, क्योंकि एक डिजिट माइनस का है दूसरा डिजिट प्लस का है, तो माइनस करेंगे, बड़ा वाला डिजिट फोर्टीन है उसके बाद माइनस का साइन है तो माइनस आ जाएगा। इसका रिमाइंडर क्या आया, माइनस वन आया, तो minus one is not equal to zero zero, so g x is not a factor of p x. ठीक है, इस तरह से हम लिख सकते हैं। अब हम Part-3 करते हैं। Part-3 है हमारे पास p x equal to x की power three minus four x square plus x plus six, और जी एक्स कितना दिया गया हमारे पास equal to x minus three. तो पहले हम इसको निकालेंगे, let g x equal to zero, तो यहाँ पर x minus three equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई, क्योंकि यहाँ पर माइनस में इधर आकर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में हो जाएगा। ठीक है, अब हम वैल्यू को पुट कर देते हैं, तो एक्स क्यूब है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या आएगा, थ्री की cube minus four x square, तो यहाँ पर थ्री का स्क्वायर प्लस एक्स, तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा प्लस सिक्स। अब यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। जब थ्री क्यूब का मतलब है थ्री को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। साइन प्लस के तो प्लस करेगा, माइनस फोर, यहाँ पर कितना आएगा, थ्री को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन आ गया, प्लस थ्री प्लस सिक्स आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन और नाइन फोर ज़ा कितना होता है thirty six, minus thirty six plus three plus six. अब बच्चों इनको ऐड करेंगे तो इनको पहले आप ऐसे ऐसे कर सकते हैं, पॉजिटिव नंबर को एक साथ ले जाओ, ठीक है, या तो आप यहाँ पर भी इनको ऐड कर सकते हैं, twenty seven plus three thirty plus six thirty six, तो ये thirty six minus thirty six, तो ये कट गया, तुम्हारे पास क्या आया, ज़ीरो आया। तो यहाँ पर लिखेंगे yes g x is a polynomial of P x. I hope ये क्वेश्चन टू भी आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपके पास कोई क्वेरी है तो बच्चों इस वीडियो को अगर आप दोबारा से देखेंगे ना तभी ये आपको क्वेश्चन आराम से क्लियर हो जाएंगे।